तो गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को दिखाने वाले हैं कि pmgdisha में आप किस प्रकार से रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। अगर आप एक CSC BLE है तो pmgdisha से आप रजिस्ट्रेशन सेंटर ओपन कर सकते हैं। सेंटर ओपन करने के बाद लाखों रुपए कमा सकते हैं। दोस्तों, किस प्रकार से आपको सेंटर के लिए अप्लाई करना है, सेंटर रजिस्ट्रेशन करना है, किस प्रकार से आपको स्टूडेंट ऐड करना होता है और कितने स्टूडेंट पे आपको कितना का कमीशन दिया जाता है। तो दोस्तों, वीडियो को फुली वॉच जरूर कीजिएगा और वीडियो पे नया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं और दिखाते हैं कि किस प्रकार से आप लोगों के यहाँ पे pmgdisha के लिए आप ऑनलाइन आवेदन करेंगे। ऑनलाइन आवेदन करने के लिए आप लोगों के पास एक एफिडेविट होना चाहिए। एफिडेविट आप लोगों को किस प्रकार से डाउनलोड करना है वो भी हम आप लोगों को यहाँ पे दिखाते हैं। और इससे पहले हम आप लोगों को बता दें, जब आप एफिडेविट निकाल लेते हैं, निकालने के बाद उसे आप चाहे तो स्टाम्प पेपर पे भी निकलवा सकते हैं। स्टाम्प पेपर अगर नहीं है तो आप नॉर्मल पेपर पे भी निकलवा सकते हैं। लेकिन आपको क्या करना है, अपने डीएम से बात करना पड़ेगा। CSC DM से बात करने के बाद आप यहाँ से कर पाएंगे। अब देखिए, वहां पे क्या होता है कि बहुत ऐसे एरिया है जो पंचायत वाइज यहाँ पे सिलेक्शन किया जाता है, तो किसी किसी पंचायत में नहीं खाली होने की वजह से आप अगर अप्लाई भी करते हैं तो यहाँ पे पेंडिंग दिखाता है, अप्रूवल नहीं मिल पाता है। क्योंकि अगर आपके पंचायत में खाली होगा तो ही आपको मिल पाएगा, अगर खाली नहीं होगा तो फिर आपको CSC का जो pmgdisha centre है वो आप लोगों को साक्षरता अभियान सेंटर नहीं खुल पाएगा। तो आप लोगों को क्या करना है, जिस पंचायत में आप लोगों को देख लेना है कि खाली है वो आप लोगों को यहाँ पे सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद आप लोगों के यहाँ पे CSC DM से बात करना है और उनसे कांटेक्ट करने के बाद आपका वो अप्रूवल 2 से 4 घंटे के अंदर करवा देंगे। अब यहाँ पे बात आता है कि अप्लाई किस प्रकार से करना है। तो अप्लाई करने के लिए चले हम आप लोगों को अपने मोबाइल से करके दिखाते हैं कि किस प्रकार से आप अप्लाई करते हैं, तो आप लोगों को समझ में आ जाएगा। तो चलिए दोस्तों, मोबाइल स्क्रीन पे चलते हैं।
अब आपको यहाँ पे जाना है और यहाँ पे आपको सर्च बार में ना है PMG। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं, हम लिख लेते हैं PMG। जैसे ही PMG लिखेंगे तो यहाँ पे आप लोगों के सामने PM दीक्षा, यहाँ पे देख सकते हैं PMG दीक्षा आ रहा है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, उस पर टैप कर देना है। टैप करने के बाद यहाँ पे आपको आपका CSC ID show करता है और यहाँ पे आपको यस या नो का रिप्लाई पूछा जाता है, तो यहाँ पे आपको यस कर देना है। यस करने के बाद आप लोगों के सामने यहाँ पे देख सकते हैं ऐड ट्रेनिंग सेंटर। अब ट्रेनिंग सेंटर यहाँ पे आपको ऐड करने के लिए बोला जाता है, जिसमें आपको पहले सेलेक्ट करना है स्टेट, उनके बाद district, tehsil, panchayat, village, demographic type. तो यहाँ पे डेमोग्राफिक टाइप में आप देख सकते हैं यहाँ पे रूरल, सेमी अर्बन या अर्बन, ये तीनों में आपको यहाँ पे जैसे मेरा रूरल है तो रूरल डाल देते हैं। अब यहाँ पे आता है BLE details.
तो यहाँ पे VLE का नाम, email ID, mobile number, power backup के लिए आपके पास है वो डालना है। उनके बाद यहाँ पे एड्रेस और नंबर ऑफ कंप्यूटर, कितने आपके पास कंप्यूटर, उनके बाद कनेक्टिविटी आपको सेलेक्ट करना है यहाँ पे यस या नो। उनके बाद टाइप ऑफ कनेक्टिविटी आपके पास DSL broadband है या 3G 4G है या डायलअप है या डोंगल है या नन है, यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर लेना है। ट्रेनिंग सेंटर फैसिलिटी डिटेल्स यहाँ पे आप लोगों को डालना है। अब यहाँ पे अपलोड एफिडेविट बोला जा रहा है, तो अपलोड एफिडेविट के लिए यहाँ पे पहले डाउनलोड एफिडेविट कर लेना है। डाउनलोड एफिडेविट करने के बाद आपको यहाँ पे एफिडेविट जो आप लोगों का शो करता है वो कुछ इस प्रकार से शो करता है। अब यहाँ पे देख सकते हैं लिखा गया है to be printed on stamp paper, sign and stamp on each page and duly notarised and implement notary public. यहाँ पे affidavit for PM Diksha scheme to be furnished by CSC। यहाँ पे आपको आपका नाम डाल देना है, उनके बाद एज डाल देना है, ये सभी आपको यहाँ पे डालने के बाद CSC ID, उनके बाद CSC का रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे डालना है, स्टेट डाल देना है और जो समझ में नहीं आता है उसे आप छोड़ सकते हैं। उनके बाद जितने भी पेज हैं उस सभी पे नोटरी का साइन मोहर होगा। नोटरी करवाने के बाद आपको यहाँ पे अपलोड कर देना है। अपलोड करने के बाद आपको क्या करना है, अपने डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट जैसे DM से बात कर लेना है। DM से बात करने के बाद आप यहाँ पे क्वालिफाई कर जाते हैं, अप्रूव कर देंगे। अप्रूव करने के बाद आप यहाँ से अर्निंग कर सकते हैं। और उनके बाद एक स्टूडेंट को जो ऐड करते हैं अभी यहाँ पे 300 रुपये मिल रहा है। आज के इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद। मिलता है आप लोगों से नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ।